Hello guys, welcome to my channel and आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं We Are series के एपिसोड 13 के spoiler के बारे में। तो पिछले एपिसोड के मुताबिक Phum Peem से फ्लर्ट करता है, जिसकी संभालना फीम के दिल के लिए बहुत ही ज़्यादा टॉर्चर है, क्योंकि चाहे फीम कितना ही Phum के सामने ये डिनाई करने की कोशिश करता है कि वो Phum से अभी प्यार नहीं करता, पर Phum और फीम दोनों ही ये बहुत ही अच्छे से जानते हैं कि वह दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं। इसीलिए ही जब Phum का अपना डैड से आर्गूमेंट हो जाता है तो Phum Peem के पास जाता है और उसको हक करके बहुत ही रिलैक्स फील करता है। तो Phum को सैड देखकर फीम उसको समुंदर किनारे घुमाने के लिए लेकर जाता है और वहाँ पर दोनों का रिश्ता और भी गहरा हो जाता है। इधर क्यू ने भी थोई को उसके boyfriend बनने का प्रपोजल दे दिया था, जिसको थोई ने बड़ी खुशी से एक्सेप्ट भी कर लिया था, जिसके बाद दोनों ने एक दूसरे को पैशनेटली किस भी किया था। तो इस एपिसोड में भी हम सभी के बीच के प्यार को ही और बढ़ते हुए देखेंगे, जहां पर ट्रेलर के हिसाब से हम पहले ही थोई और क्यू को देखते हैं, जहां पर क्यू थोई को पैम्पर कर रहा था हमेशा की तरह, क्योंकि क्यू सभी के साथ उनके कॉलेज में इवेंट में गाना गाने के लिए प्रैक्टिस कर रहा था और थोई क्यू के कहने पर उसे एनकरेज करने आया हुआ था। तो थोई और क्यू को ऐसे ओपनली एक दूसरे के साथ क्लिंगी होते हुए देखकर सभी को ये जानने की क्यूरियोसिटी होता है कि आखिर उन दोनों के बीच का रिश्ता अभी किस मोड़ पर है। पर दोनों को ऐसे एक साथ देखकर उनके दोस्त बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। इसके बाद हम फिर से सभी को एक साथ पार्टी करते हुए देखते हैं, तो शायद ये फिल्म का घर हो सकता है। तो यहाँ पर थैन क्यू और थोई के कंधे पर अपना हाथ रख के उनसे पूछते हैं, तो बताओ क्या तुम दोनों अभी एक दूसरे को डेट कर रहे हो? इस पर क्यू हाँ करता है, जिसको सुनकर सभी बहुत ही खुश होते हैं और दोनों को चीयर अप करते हैं। पर इससे क्यू और थोई दोनों ही बहुत ही शाय फील करते हैं। सभी उस रात के पार्टी को क्यू और थोई के boyfriend बनने की खुशी के तौर पर सेलिब्रेट करते हैं। तो यहाँ पर भी Phum को फीम से फ्लर्ट करने का मन होता है, इसीलिए वो फीम के कंधों पर हाथ रख के उसके करीब आकर फीम से कहता है, इन सबको देखकर तुम बिल्कुल भी बुरा मत मानना, क्योंकि जल्दी ही हमारा रिलेशनशिप भी ऐसे ही सेलिब्रेट किया जाएगा। Phum की ये बात सुनकर फीम बहुत ही शाय फील करता है और Phum को वहाँ पर छोड़कर अपने दोस्तों के पास चला जाता है। तो यहाँ पर इससे पहले और एक सीन है जहाँ पर हम देखते हैं Phum Peem के घर पे आता है और फीम को नीचे ना पाकर वो उसके कमरे में आता है, जहाँ पर Phum देखता है फीम अपना कॉलेज का काम करते करते स्टडी टेबल के ऊपर ही सो गया है। तो Phum Peem के पास बैठकर बड़े प्यार से उसे देखने लगता है, क्योंकि वो अब फीम से बहुत ही ज़्यादा प्यार करने लगा है और फीम के बिना अपनी लाइफ इमेजिन करना Phum के लिए बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है।
तो फीम की नींद टूटने के बाद जब वो सामने फूम को ऐसे बैठकर उसकी तरफ देखते हुए देखता है तो फीम बहुत ही ज़्यादा शाय फील करता है। इधर क्यू फीम को फूम को थोड़ा सा तंग करने को कहता है तो फीम शायद क्यू की बात मानकर ऐसा करने को राजी नहीं होता, इसलिए क्यू फीम से कहता है पर उसने भी तो तुमसे प्यार करने से पहले तुम्हें अपना स्लेव बनाया था। आप क्यू और फीम की इन सब बातों को चेन पन और थैन सुन लेते हैं और ये सुनकर वो लोग हैरान हो जाते हैं कि पीम फूम को सर्वेंट है, क्योंकि उन्हें पूरी स्टोरी का तो पता नहीं है। पर शायद फिर भी पीम क्यू की बात मानने को पूरी तरह से राजी नहीं हो पाता। पर यहाँ पर हम थोई को कॉलेज में फीम के boyfriend को लेकर रूमर्स क्रिएट करते हुए देखते हैं। शायद ये फूम को तंग करने के लिए सभी का मिला-जुला प्लान हो सकता है, जिसके बारे में शायद फीम को पता चल जाता है और वो क्यू से इसको रोकने के लिए कहने आता है। पर क्यू फीम से कहता है कि अभी इन सब के लिए बहुत ही ज़्यादा देर हो चुका है, क्योंकि थोई ऑलरेडी कॉलेज में रूमर्स फैला चुका है। आप क्योंकि ये बात सुनकर फीम बहुत ही हैरान होता है। ये सुनकर फीम को समझ में नहीं आ रहा था कि इसके बाद क्या होगा, क्योंकि फीम बहुत ही अच्छे से जानता है कि फूम पास्ट में कितना मेंटल प्रेशर से गुजरा है। इधर हम थोई को फूम से ये कहते हुए देखते हैं कि उसे फीम के दिल जीतने के काम को जल्दी फिनिश करना होगा, वरना फीम किसी और का हो जाएगा। आप थोई की ऐसी बातें सुनकर फूम बहुत ही सैड हो जाता है और वो थोई से कहता है कि उसे नहीं पता कि अब उसको इस मामले में क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर थोई फूम को फीम के लिए कुछ करने का आइडिया देता है, जो कि जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा फनी होने वाला है। तो थोई के सजेशन पर फीम बिल्कुल वैसे ही करता है या नहीं, ये तो हमें सीरीज़ में पता चल ही जाएगा। पर ट्रेलर के आखिर में हम फीम को फूम को हक करके उसे दिलासा देते हुए देखते हैं, क्योंकि फूम बहुत ही ज़्यादा सैड दिखाई दे रहा था। तो शायद यहाँ पर ये चांस है कि फीम को खोने के डर से फूम थोई की बात मानकर थोई ने जो कहा वो कर दिया और उसके वजह से फूम यहाँ पर सैड दिखाई दे रहा है। जैसे कि फीम सब कुछ जानता है, इसीलिए वो फूम को दिलासा दे रहा है। तो देखते हैं सीरीज में क्या होता है। ओके गाइज, आज के spoiler में बस इतना ही। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और भी spoiler के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।